हेलो गाइस, मोस्ट वेलकम। हम कर रहे हैं Financial Accounting. इसमें हमारा बेसिक लेवल ऑफ अकाउंटिंग चल रहा है। इसके अंदर हमने चैप्टर्स कर लिए हैं फाइव। कौन कौन से? Chapter number first introduction to accounting, chapter second general, chapter third ledger कर लिया, chapter number four trial balance कर लिया, chapter number fifth financial statement जिसमें हमने trading पीएनएल balance sheet बनाना सीखा था। ये चैप्टर्स हमारे हो गए। आज बेसिक लेवल ऑफ अकाउंटिंग का चैप्टर नंबर सिक्स और लास्ट चैप्टर है वो हम स्टार्ट कर रहे हैं, और वो है आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट विथ एडजस्टमेंट। यानी कि वही आपको trading पीएनएल balance sheet बनाना है, लेकिन उसके साथ साथ में कुछ एडजस्टमेंट करते हुए फिर बनाना है। और ये आज हम चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं, एक दो लेक्चर के बाद ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। फिर आपके बेसिक लेवल के सिक्स चैप्टर्स कंप्लीट हो जाएंगे। अगर आपका बेसिक लेवल अच्छा है तो फिर आप आगे एडवांस लेवल जो BCom BBA में आता है वो समझ पाएंगे, कर पाएंगे, उसको अच्छे से उसको फेस कर पाएंगे, क्योंकि आपका बेसिक अच्छा है तो उसको अच्छे से समझ पाएंगे। और जैसे एडवांस लेवल में आप ब्रांच अकाउंट करेंगे, रॉयल्टी अकाउंट करेंगे, डिपार्टमेंटल अकाउंट करेंगे, insurance account, insurance claim chapter भी होता है वो भी करेंगे, self and sectional balancing ledger करेंगे। तो बहुत सारे चैप्टर्स हैं एडवांस लेवल के, तो वो सब आप बहुत अच्छे से तभी समझ पाएंगे जब आपके बेसिक लेवल के ये छह के छह चैप्टर अच्छे होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। फाइनेंशियल स्टेटमेंट विथ एडजस्टमेंट। तो एडजस्टमेंट कौन कौन से हैं जो हमें करने पड़ते हैं फाइनल अकाउंट के अंदर, balance sheet, ट्रेडिंग, पीएनएल के अंदर। तो यहां पर टोटल इलेवन एडजस्टमेंट है, तो मोटा मोटी यही एडजस्टमेंट है जो आपके बहुत ज्यादा काम आते हैं अच्छे से। इसके अंदर सबसे फर्स्ट आता है आपका क्लोजिंग स्टॉक। क्लोजिंग स्टॉक का वैसे मैं आपको बता चुका हूं, लेकिन फिर बता दूंगा। फिर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, फिर प्रीपेड या अनएक्सपायर्ड एक्सपेंस, फिर accrued income, income received in advance जिसको अनअर्न्ड इनकम भी बोलते हैं, depreciation, bad debts, provision for doubtful debts, provision for discount on debtor, managers commission और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। मोटा मोटी ये इलेवन एडजस्टमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा छोटे मोटे और भी कुछ हो सकते हैं। फर्स्ट आता है हमारा सबसे first closing stock. Closing stock जो है वो मैं एक सेकंड के अंदर, मतलब एक दो मिनट में ही कंप्लीट कर दूंगा, क्योंकि क्लोजिंग स्टॉक जो है उसका मैं बता रखा हूं आपको कि क्लोजिंग स्टॉक आपको कहां दिया हुआ है। फॉर एग्जाम्पल के लिए ट्रायल बैलेंस है, ठीक है, ये मैंने बनाया ट्रायल बैलेंस। आपको जो क्लोजिंग स्टॉक है वो ट्रायल बैलेंस के अंदर दे रखा है, यहां ट्रायल बैलेंस के अंदर दे रखा है। ये आपका डेबिट साइड, ये क्रेडिट साइड, यहां पर दे रखा है टेन थाउजेंड फॉर एग्जाम्पल के लिए। तो अब इसको हम कहां दिखाएंगे? इसको हम trading account में नहीं दिखाएंगे। बताया था, याद है एक हमने क्वेश्चन जो किया था वो ऐसा ही था। फिर हम trading account के अंदर इधर क्लोजिंग स्टॉक नहीं दिखाएंगे, तो हम कहां दिखाएंगे? हम सीधा इसको दिखाएंगे balance sheet के अंदर, balance sheet की एसेट साइड के अंदर सीधा दिखा देंगे हम यहां पे।
ये balance sheet है, तो यहां दिखा देंगे हम स्टॉक, और ये कौन सा स्टॉक है, क्लोजिंग स्टॉक टेन थाउजेंड। अगर आपको क्लोजिंग स्टॉक कहां दे रखा हो, trading account के अंदर दे रखा हो। अगर ये का ये क्लोजिंग स्टॉक आपको trading account के बाहर दे रखा हो, सॉरी ट्रायल बैलेंस के बाहर दे रखा हो, trading account क्या, ट्रायल बैलेंस के बाहर दे रखा हो, तो फिर इसको हम दो जगह दिखाएंगे। फॉर एग्जाम्पल के लिए आपका ट्रायल बैलेंस है और आपको क्लोजिंग स्टॉक जो है वो ट्रायल बैलेंस के बाहर यहां दे रखा है टेन थाउजेंड, यहां आपका ट्रायल बैलेंस खत्म हो गया, उसके बाहर दे रखा है। तो अब, अब इसको दो जगह दिखाना है, कहां कहां, एक trading account और एक balance sheet. Trading account के क्रेडिट साइड में दिखाएंगे और balance sheet की एसेट साइड में। एक तो यहां आएगा क्लोजिंग स्टॉक। आप बोल रहे हैं सर ये तो हमको पता ही है, फिर भी आप बता दो तो भले ही बता दो, क्योंकि हमने क्वेश्चन भी किया है ना इसका, स्टॉक टेन थाउजेंड सिंपल। और ये जो क्लोजिंग स्टॉक है वो अगले साल का क्या हो जाएगा, ओपनिंग स्टॉक, तो वो trading account के कहां आएगा, trading account के डेबिट साइड में इधर आ जाएगा, ओके ना, दोनों साइड में ओपनिंग स्टॉक, ठीक है। तो ये बहुत सिंपल था, इतना हार्ड नहीं था। नेक्स्ट बढ़ते हैं हम आगे। अगला आता है हमारा आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस। सबसे पहले आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस कौन से होते हैं? आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस वो एक्सपेंसेस होते हैं जो खर्चा तो कर लिया है हमने करंट ईयर के अंदर, जैसे हमारा करंट ईयर है 2024-25 जो अभी चल रहा है, एक अप्रैल 2024 को स्टार्ट हुआ है, इकतीस मार्च 2025 को कंप्लीट होगा, जिसको हम फाइनेंशियल ईयर बोलते हैं ना, अप्रैल टू मार्च। तो ये करंट ईयर है हमारा, इसमें कोई खर्चा हमने कर लिया है, है ना, बट उसका पेमेंट नहीं किया। जैसे इलेक्ट्रिसिटी बिल आ गया, वो यूज कर रहे हैं बट अभी तक इलेक्ट्रिसिटी बिल का पेमेंट नहीं किया, इस करंट ईयर के अंदर पेमेंट किया। या हमारी बिल्डिंग है उसको हम यूज कर रहे हैं लेकिन रेंट ड्यू हो गया लेकिन पेमेंट नहीं किया, इसको आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस बोलते हैं। यहां पर लिखा हुआ भी है, when expense of an accounting period remain unpaid, वो अनपेड है at the end of an accounting period, इस अकाउंटिंग पीरियड का एंड आ गया है लेकिन आपने उस खर्चे का पेमेंट नहीं किया, तो आपको पेमेंट तो करना पड़ेगा ना, हाँ, तो उसी को बोलते हैं आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस। अब यहीं पे निकल के आता है, अब मैं कह रहा हूं आपको पेमेंट करना पड़ेगा ना, तो आपके लिए लायबिलिटी है। और मॉडर्न रूल याद है ना, मॉडर्न रूल याद है ना, एसेट डेबिट होती है, बढ़ाना हो तो डेबिट करो, कम करना हो तो क्रेडिट करो। लायबिलिटी क्रेडिट होती है, बढ़ाना हो तो क्रेडिट करो, कम करना हो तो डेबिट करो। ये रूल याद है तो ये आगे सब समझ में आएगा। लिखूं, चलो लिख देता हूं मैं। एसेट्स जो होती है वो क्या होती है, डेबिट। इसको अगर इंक्रीज करना हो तो और डेबिट करो, तो और क्या करो, डेबिट करो, और अगर कम करना हो तो क्रेडिट करो। बट लायबिलिटी क्या होती है, क्रेडिट होती है। लायबिलिटी को आपको बढ़ाना हो तो क्रेडिट करो और लायबिलिटी को कम करना हो तो डेबिट करो। अब यहां पर आपको कोई खर्चे का पेमेंट करना है बट आपने किया नहीं है, तो ये आपकी लायबिलिटी कि भाई उसको करना पड़ेगा, तो लायबिलिटी इंक्रीज हो गई ना एक तरीके की। और लायबिलिटी अगर इंक्रीज होती है तो हम क्या करते हैं, क्रेडिट। सो यहां पर ये मान लेते हैं रेंट है, तो मैं यहां पर लिख देता हूं आउटस्टैंडिंग। अगर इसकी जनरल एंट्री क्या होगी बताऊं तो तो यहां कर दूंगा टू आउटस्टैंडिंग रेंट है फॉर एग्जांपल के लिए, तो आउटस्टैंडिंग रेंट अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा क्योंकि नई लायबिलिटी आ गई और इस लायबिलिटी को हम balance sheet में भी दिखाएंगे कि भैया आपने इस रेंट का पेमेंट नहीं किया है, और रेंट एक एक्सपेंडिचर है तो वो रेंट अकाउंट डेबिट हो जाएगा। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल के लिए 2000 है तो ये 2000। इसके अलावा हम इसको कहां दिखाएंगे, इसके अलावा हम दिखाएंगे इसको PNL, trading and PNL account के अंदर। फॉर एग्जाम्पल के लिए यहां पर trading account and PNL account बना रहा हूं मैं। ठीक है, तो यहां पर जो आपका रेंट होगा ना, फॉर एग्जाम्पल के लिए आपने रेंट पे करना कर दिया है 10,000 और ऐड कर देंगे इसके अंदर आउटस्टैंडिंग रेंट जो आपने पे नहीं किया है, क्योंकि हम अकाउंटिंग एक्रूअल बेसिस पे करते हैं कि कोई खर्चे का पेमेंट किया हो नहीं किया उससे मतलब नहीं है, जिस साल का है उस साल में हम उसको दिखाएंगे। तो पेमेंट 10,000 किया है और टोटल इस साल का 2,000 पेमेंट नहीं किया है, तो टोटल इस साल का खर्चा कितना है, 10,000 पे कर दिया, 2,000 नहीं किया, तो टोटल इस साल का खर्चा है 12,000। सो इसीलिए हम आउटस्टैंडिंग रेंट को क्या कर देते हैं, ऐड कर देते हैं। और इसके अलावा इसको balance sheet में दिखाएंगे। balance sheet में क्यों दिखाएंगे, क्योंकि ये लायबिलिटी है, इसका पेमेंट हमको करना है फ्यूचर के अंदर। तो balance sheet के अंदर यहां दिखाएंगे, balance sheet में लायबिलिटी साइड में हम दिखा देंगे आउटस्टैंडिंग रेंट फॉर एग्जाम्पल के लिए 2000, तो मैंने 2000 लिया, तो ये हो गया आपका आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस। अब यहाँ रेंट नहीं होगा, जैसे रेंट की जगह कमीशन है तो कमीशन लिख दो, इलेक्ट्रिसिटी बिल है तो वो लिख दो, जो खर्चा है वो नाम आ जाएगा बस यहाँ पर। ओके ठीक। next आता है हमारा प्रीपेड एक्सपेंस। ये आउटस्टैंडिंग का जस्ट ऑपोजिट बोल सकते हो, मतलब खर्चा हुआ नहीं है लेकिन पेमेंट पहले कर दिया। कोई एक्सपेंस है फ्यूचर का, भविष्य का, नेक्स्ट ईयर का, और उसका पेमेंट अभी करंट ईयर में कर दिया, आपने एडवांस में पेमेंट कर दिया जबकि वो खर्चा अभी तक हुआ ही नहीं है, तो उसको प्रीपेड एक्सपेंस बोलते हैं। अब आप सोच के देखिए कि आपने अगर एडवांस पेमेंट कर दिया है, है ना, मान लेते हैं एक साल की सैलरी किसी एम्प्लॉय को एडवांस दे दी, तो आपकी एसेट है ना कि उससे काम करवाना है आपको, अभी तक उसने काम किया नहीं है, तो आपकी एसेट हो गई। और एसेट अगर इंक्रीज होती है तो क्या करते हैं, डेबिट। इसलिए प्रीपेड, फॉर एग्जाम्पल के लिए प्रीपेड मैं रेंट मान लेता हूं वापस से कि आपने कोई बिल्डिंग जो है, या रेंट नहीं तो कमीशन मान लो, या इंटरेस्ट मान लो, सबसे बढ़िया है कि कोई इंटरेस्ट जो है वो आपने एडवांस में पे कर दिया, या कमीशन मान लो, कमीशन अधिकतर एडवांस में पे, पे होती है कि आपने किसी को कमीशन दे दी है लेकिन सामने वाले ने अभी तक काम किया नहीं है, अगले साल करेगा, तो वो अगले साल का खर्चा हो गया ना, लेकिन उसका पेमेंट आपने अभी कर दिया। इसलिए ये प्रीपेड कमीशन जो है ये आपके लिए क्या हो गया, एक एसेट हो गया। और एसेट इंक्रीज होती है तो क्या करते हैं, डेबिट।
और ये एक तरह की इनकम है ना, प्रीपेड एक्सपेंस है ना, तो इसको हम क्रेडिट करेंगे। इनकम क्या, सॉरी एक्सपेंस है ना, तो उसको क्रेडिट करेंगे। क्रेडिट क्यों करेंगे? क्योंकि एक्सपेंस डेबिट होता है, उसको क्रेडिट इसलिए करेंगे क्योंकि आपने फ्यूचर के खर्चे को करंट ईयर में दिखा दिया है डेबिट करके, तो उसको क्रेडिट करके हम कम करेंगे। कैसे, तो मैं बताता हूं आपको। फॉर एग्जांपल के लिए कमीशन है वन थाउजेंड। फॉर एग्जांपल के लिए देखिए यहां पर ट्रेडिंग एंड पीएनएल अकाउंट के अंदर, ट्रेडिंग एंड पीएनएल अकाउंट जो आपका होगा उसके अंदर आपने यहां पर खर्चे साइड में दिखा रखा होगा कमीशन। भाई कमीशन टोटल आपने पे कर दिया है सिक्स थाउजेंड, लेकिन उसमें से कुछ कमीशन ऐसा है जो करंट ईयर का नहीं है, एडवांस में पेमेंट कर दिया आपने, तो वो लेस होगा। हाँ, तो उसी को बोलते हैं प्रीपेड कमीशन। कितना, ये देखो वन थाउजेंड। तो देखो यहां पर कमीशन डेबिट कितने से हुआ, सिक्स थाउजेंड से, कमीशन क्रेडिट कितने से हुआ, वन थाउजेंड। तो इस साल का कमीशन कितना है, पांच हजार। तो कमीशन डेबिट हुआ था तो प्लस में, क्रेडिट हुआ तो माइनस में। कमीशन को कम करने के लिए हम क्रेडिट करते हैं, ओके। और इसके अलावा हम इसको दिखाएंगे balance sheet के अंदर। अब balance sheet में कहां दिखाएंगे इसको? balance sheet में इसको हम एसेट साइड में दिखाएंगे। balance sheet में कहां दिखाएंगे? एसेट साइड में दिखाएंगे। क्या है? प्रीपेड कमीशन कितना? वन थाउजेंड, एसेट साइड में दिखाएंगे, ओके। ये हो गया थर्ड पॉइंट। ऐसे करके हमको इलेवन पॉइंट्स करने, थोड़ा सब्र रखना पड़ेगा, ढंग से समझना है तो। अक्रूड इनकम या इसको आउटस्टैंडिंग इनकम भी बोलते हैं। जैसे आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस होता था ना, बट ये इनकम है, मतलब हमने कोई कमाई कर ली है बट पैसा नहीं मिला है। हमने काम कर लिया है लेकिन पैसा अभी तक आया नहीं। इनकम अर्न कर ली but not received, income earn in current year but not received till the year end. Year end होने तक भी हमने वो इनकम रिसीव नहीं करी है, यानी कि हम फ्यूचर में रिसीव करेंगे, पैसा फ्यूचर में आएगा लेकिन कमाई है इसी साल की, तो इस साल दिखाएंगे, ठीक है। बट इस साल रिसीव नहीं हुआ तो हमारे लिए क्या हो गई, एसेट हो गई। और एसेट इंक्रीज होती है तो डेबिट करते हैं, तो हम क्या करेंगे, अक्रूड, फॉर एग्जाम्पल के लिए इंटरेस्ट है, तो accrued interest account debit three thousand for example के लिए, कि हमने इंटरेस्ट कमा तो लिया है, हमने किसी को पैसा उधार दिया इस साल, तो इस साल का ब्याज बनता है तीन हजार रुपए, बट सामने वाले ने अभी तक इंटरेस्ट पे नहीं किया, तो उससे लेना है तो हमारे लिए एसेट हो गई, एसेट डेबिट होती है। और इंटरेस्ट क्या है, इनकम है हमारे लिए, क्योंकि हमने लोन दिया है इस बार, तो इंटरेस्ट इनकम है, तो इनकम हमेशा as per nominal rule, all expenses and losses are debit, all incomes and profits are credit, तो इसलिए हम इसको करेंगे क्रेडिट। अब इसको दिखाएंगे कहां, तो देखो trading account के अंदर दिखाएंगे, एक तो ट्रेडिंग एंड पीएनएल के अंदर, और एक दिखाएंगे हम इसको balance sheet के अंदर। अब कैसे दिखाएंगे, तो देखो ट्रेडिंग एंड पीएनएल के अंदर ठीक है, क्रेडिट साइड में ये trading account है, यहाँ पीएनएल में हम दिखाएंगे क्या, बाय इंटरेस्ट। फॉर एग्जांपल के लिए इंटरेस्ट टोटल है टेन थाउजेंड जो हमने हमको रिसीव्ड हो गया है, और ऐड कर देंगे जो रिसीव्ड नहीं हुआ है, फ्यूचर में रिसीव्ड हुआ है लेकिन है तो करंट ईयर का, इसलिए जो अक्रूड इंटरेस्ट होता है या अक्रूड एक्सपेंस होता है ना, वो हमेशा ऐड होता है। तो टोटल कितना हो गया, थर्टीन थाउजेंड। ये अभी तक मिला नहीं है, इसलिए हमारे लिए ये क्या है, एसेट है। तो balance sheet की एसेट साइड में हम दिखा देंगे अक्रूड इंटरेस्ट, यस थ्री थाउजेंड। आ गया समझ में? मैं ओनली आपको बता रहा हूं कि कहां ट्रीटमेंट करना है, अब उसके बाद में आपके लिए बहुत इजी हो जाएगा लिखना तो उसको अच्छी हैंड राइटिंग में, ठीक है। इनकम रिसीव्ड इन एडवांस, मतलब अभी तक आपने कमाया नहीं है लेकिन पहले से एडवांस में आपको पैसा मिला है। प्रीपेड में क्या करते हो, एडवांस में एक्सपेंस पे करते हो या एडवांस में इनकम मिल गई है, सामने वाले का काम अभी आपको करना है, सामने वाला आपको एडवांस में पैसा देके गया, तो आपकी इनकम हुई एडवांस में, इनकम अर्न नहीं हुई है बट रिसीव्ड हो गई करंट ईयर में। आपने कोई काम नहीं किया, पैसा एडवांस में आ गया और आपको काम करोगे अगले साल क्योंकि करंट ईयर में आपने किया नहीं है, तो ये एक तरह की आपकी लायबिलिटी है कि ये पैसा जो है करंट ईयर का नहीं है, ये फ्यूचर का है, क्योंकि काम फ्यूचर ईयर में होगा, भविष्य में होगा, नेक्स्ट ईयर होगा, तो ये आपकी लायबिलिटी है। और लायबिलिटी हमेशा क्या होती है, क्रेडिट। तो हम यहां पर कर देंगे to income received in advance, okay. इसको अनअर्न्ड इनकम भी बोलते हैं, और क्या बोलते हैं इसको, अनअर्न्ड इनकम। और जो भी खर्चा होगा रेस्पेक्टिव एक्सपेंस, सो जो भी इनकम होगी वो डेबिट होगी। सर इनकम तो क्रेडिट होती है ना, इसलिए डेबिट कर रहे हैं क्योंकि वो करंट ईयर की नहीं है। करंट ईयर में अगर हमने उसको क्रेडिट कर रखा है तो डेबिट करके हम उसको कम करेंगे। देखना अभी पीएनएल अकाउंट और balance trading and PNL account के अंदर हम कम करेंगे इसको। तो रेस्पेक्टिव, अब यहाँ इनकम का नाम नहीं दिया है तो मैं रेस्पेक्टिव इनकम कर रहा हूं, डेबिट करेंगे इसको। फॉर एग्जाम्पल के लिए फाइव हंड्रेड, ठीक है। अब देखो यहाँ ये आपका ट्रेडिंग पीएनएल और यहां बना देते हैं balance sheet. अब इसके अंदर देखना ये ट्रेडिंग एंड पीएनएल अकाउंट है, तो इसके क्रेडिट साइड में हम यहां पर लिखी होगी इनकम, ठीक है, जो भी रेस्पेक्टिव इनकम होगी उसमें से हम लेस करेंगे ये अनअर्न्ड इनकम या एडवांस इनकम, इसलिए मैंने इसको डेबिट किया था। इनकम क्रेडिट होती है, डेबिट करेंगे तो वो कम हो जाती है, तो यहां पर हम फाइव हंड्रेड क्या कर देंगे, लेस कर देंगे और फिर इसको बाहर लिखेंगे, ओके। और balance sheet के अंदर हम क्या करेंगे, इसको लायबिलिटी साइड में देखेंगे, जो भी एडवांस या अनअर्न्ड इनकम होती है ना वो हमारी लायबिलिटी है, क्योंकि वो करंट ईयर की इनकम नहीं है, लेकिन पैसा मिल गया आपको। जैसे यहाँ पर कितना 500, तो हम यहाँ 500 लिख देंगे, ठीक है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा, सिंपल ही था ये। नेक्स्ट, ये 4 पॉइंट्स हो गए। नेक्स्ट आता है हमारा डेप्रिसिएशन। बहुत सिंपल एंट्री क्या होगी। अब डेप्रिसिएशन क्या होता है, किसी भी एसेट को value of an asset account, जैसे wear and tear, passage of time, बहुत सारी फैशन, रुचि, ये वो की वजह से हमारी, अब आप जाओ मार्केट जाके एक रॉयल एनफील्ड लेके आ जाओ, नहीं लाने लेके आए, मान लेते हैं वो लेके आए आप 2 लाख रुपए में, ठीक है, मुझे नहीं पता कितने की आती है, 2 लाख रुपए में आप लेके आए। अब लेके आ गए आप, उसके एक महीने बाद में आप उसको बेचना, 2 लाख रुपए मिलेंगे नहीं, कम हो जाएंगे। तो जो भी हम एसेट परचेज करते हैं ना, उसकी धीरे धीरे वैल्यू क्या हो जाती है, कम, उसको यूज करने की वजह से, टाइम की वजह से, फैशन की वजह से, है ना, तो वो धीरे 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 उसकी वैल्यू कम होती है। तो उस वैल्यू को हम हर साल डेप्रिसिएशन नाम से दिखाते हैं पीएनएल अकाउंट के अंदर, और उससे हम balance sheet के अंदर उस एसेट्स की वैल्यू को कम भी करते हैं। ऐसा हम बहुत ईयर तक इसलिए करते हैं क्योंकि वो एसेट जो है वो यूजफुल, उसका जो लाइफ एस्टिमेट है, उसका जो उपयोग है वो हम कई सालों तक करते हैं, तो उसको हम कई सालों में धीरे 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 करके हम खत्म करते हैं। तो और पीएनएल में भी पूरा बाहर नहीं पड़ता क्योंकि कैपिटल नेचर का खर्चा है, तो पीएनएल में एक साथ पूरा दिखा नहीं सकते, तो थोड़ा थोड़ा करके दिखाते हैं। ओके, वो पूरा डेप्रिसिएशन का एक कॉन्सेप्ट है, डेप्रिसिएशन के चैप्टर में समझा जाता है। बट इतना समझ में आ गया कि एक तरह का हमारे लिए लॉस ही है, और as per nominal rule all losses and expense are debit, तो डेबिट, और इससे हमारी एसेट कम होती है, और एसेट अगर कम हो जाए, fix assets, depreciation fix assets पे लगता है, तो फिक्स एसेट इससे हमारी क्या होती है, कम होती है। तो एसेट कम होगी तो एसेट को कम करने के लिए क्रेडिट करना पड़ता है, बढ़ाने के लिए डेबिट करना पड़ता है। फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं यहां पर मान लेता हूं बिल्डिंग, सिंपल। अब यहां पर क्या करते हैं, ये जो डेप्रिसिएशन है फॉर एग्जाम्पल के लिए वन थाउजेंड रुपीज है, ठीक है, इसको दो जगह दिखाना होता है। एक तो दिखाते हैं हम इसको पीएनएल अकाउंट के अंदर और एक दिखाएंगे हम इसको balance sheet के अंदर। अब देखो ट्रेडिंग एंड पीएनएल अकाउंट के अंदर ये एक तरह का एक्सपेंडिचर है ना, लॉस है, तो हम इसको डेबिट साइड में दिखा देंगे यहां पर टू डेप्रिसिएशन ऑन बिल्डिंग या टू डेप्रिसिएशन ऑन मशीन, जिसके ऊपर भी लग रहा है, लैंड के ऊपर नहीं लगता, करंट एसेट्स के ऊपर नहीं लगता, फिक्स एसेट्स के ऊपर लगता है, तो यह वन थाउजेंड। और इसके अलावा हम क्या करेंगे, balance sheet के अंदर जो आपकी एसेट साइड होगी, लायबिलिटी नहीं, एसेट साइड, वहां पर आपका जो बिल्डिंग लिखा हुआ होगा, फॉर एग्जाम्पल के लिए आपका बिल्डिंग है टेन थाउजेंड, तो उसमें से हम लेस कर देंगे डेप्रिसिएशन वन थाउजेंड, तो आपकी बिल्डिंग क्या हो गई, नौ हजार रुपये। ये डेप्रिसिएशन का ट्रीटमेंट होता है।
Next आता है हमारा फिर बैड डेब्ट्स। बैड डेब्ट्स क्या होते हैं सर? आप गुड्स उधार सेल करते हैं ना, हर ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, हर बिजनेस के अंदर उधारी तो चलती है। सेल्स दो तरह की होती है, कैश, सामान बेचा, गुड्स बेचा और पैसा आ गया, नो प्रॉब्लम। एक होती है क्रेडिट सेल्स, उधार बिक्री। तो क्रेडिट सेल्स जो होती है, उधार जब आप बेचते हैं तो सामान तो चला जाता है, गुड्स तो चला जाता है, लेकिन सामने वाला पैसा हाथों हाथ नहीं देता, बाद में देगा। अब बहुत सारे लोग तो पैसे दे देते हैं, लेकिन कुछ परसेंटेज लोग ऐसे भी होते हैं जो बोलते हैं कल दूंगा, कल दूंगा, कल दूंगा, कल दूंगा, कल दूंगा, कल दूंगा, कल दूंगा नहीं, कल दूंगा। तो वो कल कल के चक्कर में कल कल हो जाता है और एंड में हमें पता चल जाता है कि ये बंदा पैसे देने वाला नहीं है। तो हम उसको मानते हैं बैड डेब्ट्स। उसको क्या बोलते हैं? बैड डेब्ट्स। तो सर ये तो पैसा डूब गया। हाँ, तो ये जो पैसा डूबा है ये हमारे लिए एक तरह का लॉस है और as per nominal rule all losses and expenses are debits. तो हम बैड डेब्ट्स को कर देंगे डेबिट्स। ओके, अच्छा, जब हम किसी को उधार सेल करते हैं तो सामने वाले को क्या बोलते हैं? डेटर बोलते हैं, क्योंकि उससे पैसा लेना बाकी है और डेटर को balance sheet की एसेट साइड में दिखाते हैं और जब पैसे आ जाते हैं तब वहां से हटा देते हैं, लेकिन ये पैसे तो आएंगे नहीं, तो डेटर भी क्या करने पड़ेंगे? कम, कि भैया ये पैसे आने नहीं है। तो डेटर एक एसेट है और एसेट को कम करेंगे तो क्या होगा? क्रेडिट। ये डेप्टर्स फॉर एग्जाम्पल के लिए आपके हैं, मैं ऐसे मान लेता हूं पंद्रह सौ रुपए, ठीक है। अब इसको दिखाएंगे ऐसा कहां कहां, एक तो दिखाएंगे हम इसको ट्रेडिंग एंड पीएनएल के अंदर। Sir trading and PNL balance sheet, इनमें तो सारे एडजस्टमेंट लगभग आते ही आते हैं। हाँ बिल्कुल आते हैं। तो देखो ट्रेडिंग एंड पीएनएल अकाउंट के अंदर यहां डेबिट साइड में दिखाएंगे हम जो बैड डेब्ट्स पहले से होंगे हमारे, ये एक्चुअल में फर्दर बैड डेब्ट्स की एंट्री है कि भाई पहले बैड डेब्ट्स डूब रहे हैं इतने, उसके अंदर हम ऐड कर देंगे फर्दर बैड डेब्ट्स, इसको फर्दर बैड डेब्ट्स बोला जाता है। सर फर्दर बैड डेब्ट्स और इस बैड डेब्ट्स में क्या फर्क है? ये जो बैड डेब्ट्स है फॉर एग्जांपल के लिए सिक्स थाउजेंड, ये बैड डेब्ट्स एडजस्ट हो चुके हैं ऑलरेडी डेटर में से। ट्रायल बैलेंस जब बनाते हैं ना उस समय इनका एडजस्टमेंट हो जाता है जब हम लेजर के अकाउंट्स बनाते हैं। लेकिन फर्दर बैड डेब्ट्स, ये फर्दर बैड डेब्ट्स हैं, ये कौन से फर्दर एडजस्टमेंट में जो भी हम एडजस्टमेंट करते हैं ना final accounts के अंदर ट्रेडिंग पीएनएल balance sheet में, वो हमेशा फर्दर बैड डेब्ट्स होते हैं। तो फर्दर बैड डेब्ट्स यहां ऐड हो जाएंगे। कोई छह हजार पहले से डूब रहे थे, अभी पता चला पंद्रह सौ और, तो ये हो गया सात हजार पांच सौ। इसको हम balance sheet के अंदर एसेट साइड में डेटर में से कम करेंगे। सर डेटर में से कितना कम करेंगे? सात हजार पांच सौ कम करेंगे? नहीं, छह हजार पहले ही कम हो चुका होगा, लेजर के अंदर कम हो चुका होगा। ट्रायल बैलेंस जब बन रहा था तब बैलेंसेज एडजस्ट के बाद ही निकले होंगे, तो हमें केवल ये लेस करना है पंद्रह सौ। तो फॉर एग्जाम्पल के लिए हमारे जो डेटर है वो है चौबीस हजार पांच सौ रुपए के, उसमें से हम फर्दर वाले लेस करेंगे, क्योंकि सर दूसरे वाले क्यों नहीं करोगे, ये छह हजार, क्योंकि ये पहले हो चुके हैं लेस, तो पंद्रह सौ लेस करेंगे तो यहां बच जाएगा आपका तेईस हजार। ये हो गया आपका बैड डेब्ट्स। और ये कौन से वाले होते हैं, फर्दर बैड डेब्ट्स होते हैं, अतिरिक्त और डूब गए पैसे, ठीक है। नेक्स्ट आता है provision for doubtful debts. Every year हमको अनुमान होता है कि इतने बैड डेब्ट्स होंगे ही होंगे। फॉर एग्जाम्पल के लिए एक लाख रुपए की सेल्स होती है, उधार हम एक लाख रुपए का गुड्स बेचते हैं, तब हमारे दो हजार रुपए डूबते ही डूबते हैं। इसका मतलब दो परसेंट चांस है पैसा डूबने का, ठीक है। तो ये जो है हमें अनुमान है एक्सपीरियंस से पिछले सालों के, तो हम क्या करते हैं, दो परसेंट से पहले से ही प्रोविजन बना के रख देते हैं। अभी डूबे नहीं है पैसे, लेकिन पहले से ही मान के चलते हैं कि इतने पैसे डूबेंगे ही डूबेंगे, तो उसका हम प्रोविजन बना लेते हैं। इस लॉस को प्रोविजन के रूप में अलग से दिखा देते हैं और डेटर को भी कम कर देते हैं। तो ट्रीटमेंट सेम बैड डेब्ट्स जैसा है, लेकिन इसको प्रोविजन बोलते हैं, ठीक है। सो यहां पर एंट्री हो जाएगी आपका प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेब्ट्स, ऐसे डेटर जो क्या है डाउटफुल है, ऐसे डेटर जो क्या है डाउटफुल है, डेब्ट्स अकाउंट डेबिट। ये हमारा लॉस हुआ नहीं है लेकिन मान रहे हैं कि होगा ही होगा इतना, प्रोविजन बना रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए हमारे डेटर हैं तेईस हजार के, जैसा हमने पिछले एग्जाम्पल में लिया था बैड डेब्ट्स लेस करने के बाद, और तेईस हजार का मुझे लग रहा है कि हमेशा दस परसेंट बैड डेब्ट्स होता ही होता है फॉर एग्जाम्पल के लिए, तो दो हजार तीन सौ रुपए डूबेंगे डूबेंगे। तो इससे हम क्या करो, डेटर को पहले से ही कम कर दो कि नेक्स्ट ईयर हमारा इतना प्रोविजन है कि पैसे डूबेंगे। अब इसका ट्रीटमेंट क्या होगा, इसको एक तो हम इसको एक तो हम कहां दिखाएंगे, ट्रेडिंग एंड पीएनएल अकाउंट के अंदर डेबिट साइड में पीएनएल में दिखा देंगे to provision for doubtful debts, कितना टू थाउजेंड थ्री हंड्रेड। और एक और हम क्या करेंगे, इसको भी डेटर में से लेस करेंगे, यस, यानी कि balance sheet में, balance sheet के अंदर जो आप डेटर लिखोगे उसमें से हम इसको क्या कर देंगे, लेस कर देंगे। एसेट साइड में जो आपके डेटर पड़े हैं, कितने पड़े हैं, ट्वेंटी थ्री थाउजेंड, उसमें से लेस कर देंगे provision for doubtful debts two thousand three hundred, तो बीस हजार सात सौ ये बचेंगे ना, I am correct, twenty thousand seven hundred.
यस, ओके जी। नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है, ये भी डेटर से रिलेटेड है। प्रोविजन बना रहे हैं इस बार, लेकिन डाउटफुल डेट्स नहीं, डेटर पे ही बना रहे हैं, लेकिन डिस्काउंट का बना रहे हैं। हमारा पास्ट एक्सपीरियंस हमें ये बोलता है कि इतने जो डेटर हैं जिनको हमने उधार सेल किया और पैसे निकालने हैं तो वो ऐसे नहीं देंगे, मतलब डूबेंगे नहीं, प्रोविजन बनाने की जरूरत नहीं, वो बना चुकी है। अभी भी कुछ परसेंटेज डेटर ऐसे हैं जिससे पैसा निकलवाना है, हाँ, तो उनको डिस्काउंट देना पड़ेगा। उनको बोलना पड़ेगा अच्छा भैया हम आपसे कितने रुपए मांगते हैं, बोल रहा सर हज़ार रुपये मांगते हो आप, ऐसा करो सौ रुपये का डिस्काउंट देता हूँ अगर आज पेमेंट करते हो तो, तो वो नौ सौ रुपये हाथों हाथ दे देगा। लेकिन ये भी तो लॉस है, तो इसके लिए भी प्रोविजन बना लो पहले से कि इतना तो डिस्काउंट हमें लग रहा है देना ही पड़ेगा। तो ये हो गया provision for discount on debtors, debit, क्योंकि लॉस है एक तरह का। फॉर एग्जाम्पल के लिए हमको लग रहा है ये जो बीस हजार सात सौ अभी हमारा बचा था उसमें से हमें सेवन हंड्रेड का डिस्काउंट देना ही पड़ेगा, तभी बीस हजार रुपये आएंगे, ऐसा हमारा अनुमान है। तो सेवन हंड्रेड से डेटर को क्या कर दो कम, क्योंकि हमने प्रोविजन बना रखा है। अच्छा, इसको क्या करेंगे, वही ट्रेडिंग और पीएनएल में भी दिखाएंगे और balance sheet में भी दिखाएंगे। ये आपका trading account and PNL account और ये आपका balance sheet. इसमें हम यहां पर बाय साइड में, सॉरी बाय क्या, टू साइड में यहां लिखेंगे डेबिट में, क्योंकि एक्सपेंस है ना, तो एक्सपेंस तो डेबिट में लिखते हैं, टू डिस्काउंट ऑन डेटर्स कितना सेवन हंड्रेड। और यहां क्या करेंगे हम, एसेट साइड में डेटर्स जो हमारे हैं ट्वेंटी थाउजेंड सेवन हंड्रेड, उसमें से लेस कर देंगे डिस्काउंट ऑन डेटर सेवन हंड्रेड, ठीक है, प्रोविजन फॉर, सॉरी क्या लिखेंगे, प्रोविजन फॉर टू, ओके ठीक। नेक्स्ट, बस अब थोड़ा ही रहा है, मैनेजर कमीशन। मैनेजर को कमीशन देना है तो ये कोई बहुत बड़ा मुद्दा नहीं है, इसमें कोई बड़ी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। प्रॉब्लम वाली बात इसमें है कि मैनेजर को जो कमीशन हम देते हैं ना, हाँ, तो उसमें हमारा दो तरीके का प्रोविजन होता है। एक तो होता है जो आपका नेट प्रॉफिट है ना, उसमें लिखा होता है before, before charging such commission, before charging manager Commission after charging manager commission. शब्दों पे ध्यान देना, एक मिनट में समझ में आएगा। मैनेजर कमीशन है टेन परसेंट, यहां पर भी टेन परसेंट। एक में बोल रहा है कि नेट प्रॉफिट में से कमीशन लेस करने से पहले नेट प्रॉफिट है आपका एक लाख दस हजार रुपए का, समझना आप। तो ये बोल रहा है before charging manager commission, net profit में से बिफोर चार्जिंग मैनेजर कमीशन, जो नेट प्रॉफिट है उसमें से मैनेजर की कमीशन लेस करने से पहले जो नेट प्रॉफिट है उसका दस परसेंट। तो ये लो एक लाख दस हजार रुपए हैं, इसमें अभी तक मैनेजर कमीशन लेस नहीं हुआ है, हाँ तो ये बिफोर चार्जिंग है, हाँ, इसके ऊपर दे दो तो एक लाख दस हजार का दस परसेंट कर दो तो मैनेजर कमीशन आ गया ग्यारह हजार रुपए। यहां क्या है, आफ्टर चार्जिंग मैनेजर कमीशन, मतलब ये जो नेट प्रॉफिट है इसमें पहले मैनेजर कमीशन लेस करो, फिर जो अमाउंट आएगा है ना, एक दस में से क्या करो, पहले मैनेजर कमीशन लेस करो, फिर जो अमाउंट आएगा उसका दस परसेंट करना। तो यहां हम फंस जाते हैं क्योंकि मैनेजर कमीशन ही तो नहीं है, जब तक ये निकलेगा नहीं हम लेस क्या करेंगे, जब तक लेस नहीं करेंगे ये अमाउंट नहीं आएगा, ये अमाउंट नहीं आएगा तो कमीशन कैसे निकालेंगे। तो इसका फॉर्मूला है बहुत सिंपल, वो है rate upon hundred plus rate. इसमें ये नहीं लगाना, इसमें तो ओनली रेट अपॉन हंड्रेड होता है। ये देखो रेट अपॉन हंड्रेड है ना, जो भी नेट प्रॉफिट होता है उसका रेट अपॉन हंड्रेड, यहां पर नेट प्रॉफिट का rate upon hundred plus rate. तो इसमें आपको नेट प्रॉफिट लेना है एक लाख दस हजार, रेट है दस परसेंट, हंड्रेड का हंड्रेड प्लस में रेट कितनी है दस, इसको सॉल्व करोगे तो एक लाख दस हजार ten upon one one zero, zero से जीरो गया, इलेवन से इलेवन गया, यहाँ बच गया वन, तो ये अमाउंट आ गया आपका टेन थाउजेंड। तो एक आफ्टर और बिफोर वर्ड की वजह से यहाँ ग्यारह हजार आ रहा है कमीशन और यहाँ दस हजार आ रहा है, हजार रुपए का फर्क आ रहा है। इसके अलावा इसको पीएनएल अकाउंट के अंदर दिखाना है क्योंकि मैनेजर कमीशन है। हमारा आता है लास्ट इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। ये क्या है सर? देखो जो ओनर होता है वो कैपिटल लगाता है बिजनेस के अंदर, अब वो चाहता है कि इस कैपिटल के ऊपर मुझे क्या मिले, इंटरेस्ट मिले। तो ऑर्गेनाइजेशन के लिए, उस बिजनेस के लिए तो एक एक्सपेंडिचर है, तो इंटरेस्ट ऑन कैपिटल डेबिट कर दो। लेकिन ये कैश में पे नहीं किया जाता है, इसकी वजह से उसकी कैपिटल बढ़ जाती है और कैपिटल एक लायबिलिटी है और लायबिलिटी बढ़ानी हो तो डेबिट करो। फॉर एग्जाम्पल के लिए कैपिटल है उसकी एक लाख रुपए और उसका पांच परसेंट अगर उस, वो उसको इंटरेस्ट मांगता है तो होता है फाइव थाउजेंड रुपीज। अब इसका ट्रीटमेंट क्या होगा, दो जगह होगा, वही ट्रेडिंग पीएनएल में और balance sheet में।
Trading and P&L में क्या होगा, यहां पर दिखा दो डेबिट में to interest on capital 5000। Balance sheet में क्या होगा, लायबिलिटी साइड में जो ओपनिंग कैपिटल होगी, मान लेते हैं ओपनिंग कैपिटल है 1 लाख रुपए, उसके अंदर देखो कैपिटल क्रेडिट कर रहे हैं ना, बढ़ा रहे हैं, तो हम इंटरेस्ट ऑन कैपिटल ऐड कर देंगे। तो ये हो गया हमारे सारे के सारे एडजस्टमेंट। आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर समझ में आए हैं तो प्लीज़ सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए, फिर अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। उसके बाद अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको फटाफट से कर लीजिए। हम मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, आपके लिए ऐसे ही लेक्चर लेके आएंगे। आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए गुड बाय एंड थैंक यू।